बुद्धा कि कहानी एक लंबी यात्रा और उनके जीवन के महत्वपूर्ण अनुभवों को बयां करती है। यहाँ बुद्धा कि कहानी हिंदी में प्रस्तुत है। बुद्धा कि कहानी। सिद्धार्थ गौतम का जन्म पंद्रहवीं शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास लुम्बिनी, वर्तमान नेपाल में हुआ था। वह शाक्य वंश के राजा शुद्धोधन के पुत्र थे। सिद्धार्थ के जन्म के समय एक भविष्यवाणी की गई थी कि वह या तो एक महान राजा बनेगा या फिर एक महान आध्यात्मिक नेता। राजा शुद्धोधन चाहते थे कि उनका पुत्र उनके नक्शे कदम पर चलते हुए राजा बने, इसलिए उन्होंने सिद्धार्थ को जीवन की कठोर वास्तविकताओं से दूर रखा और उन्हें महल की चार दीवारों के भीतर ही सुख सुविधाओं में पाला। हालांकि इस ऐश्वर्य के बावजूद सिद्धार्थ को महल के बाहर की दुनिया के प्रति एक गहरी जिज्ञासा थी। एक दिन महल से बाहर निकलते हुए उन्होंने चार दृश्य देखे, एक बूढ़ा आदमी, एक बीमार आदमी, एक शव और एक सन्यासी। ये दृश्य उनके मन को गहराई से झकझोर गए, जिससे उन्हें जीवन की अनिवार्य पीड़ा और अस्थायित्व का एहसास हुआ। मानव पीड़ा का समाधान खोजने के लिए सिद्धार्थ ने 29 वर्ष की आयु में राजसी जीवन को त्याग दिया। उन्होंने अपने परिवार और संपत्ति को छोड़कर एक भिक्षु का जीवन अपनाया। छह वर्षों तक उन्होंने कठोर तपस्या की, यह सोचकर कि इससे उन्हें ज्ञान प्राप्त होगा। लेकिन उन्हें महसूस हुआ कि अत्यधिक तपस्या से भी समाधान नहीं मिलता। तब उन्होंने मध्यम मार्ग, मध्यम पथ अपनाने का निर्णय लिया, जो अति संयम और अति उपभोग के बीच का रास्ता है। बोधगया में एक पीपल के वृक्ष, बोधि वृक्ष के नीचे बैठकर उन्होंने यह संकल्प लिया कि जब तक उन्हें सत्य की प्राप्ति नहीं होगी, वे वहां से नहीं उठेंगे। कई दिनों की गहन साधना के बाद उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। उन्होंने पीड़ा, दुख, उसके कारणों, उसके निवारण और निवारण के मार्ग को समझा, जिसे चार आर्य सत्य और अष्टांगिक मार्ग के रूप में जाना गया। ज्ञान प्राप्ति के बाद सिद्धार्थ गौतम बुद्ध कहलाए, जिसका अर्थ है जागृत व्यक्ति। उन्होंने अपने जीवन का शेष समय लोगों को ज्ञान का मार्ग दिखाने में व्यतीत किया। उनके उपदेश, जिन्हें धर्म के नाम से जाना जाता है, एशिया भर में फैल गए और बौद्ध धर्म की नींव बने। बुद्ध ने व्यक्तिगत अनुभव और नैतिक आचरण के महत्व पर जोर दिया ताकि पीड़ा से मुक्ति प्राप्त की जा सके। 80 वर्ष की आयु में कुशीनगर में उनका महापरिनिर्वाण हुआ, लेकिन उन्होंने अपने पीछे एक ऐसी विरासत छोड़ी जो आज भी लाखों लोगों को प्रेरित करती है। यह कहानी बुद्ध की उस यात्रा को दर्शाती है जिसमें उन्होंने एक राजकुमार से एक जागृत शिक्षक बनने तक का सफर तय किया, जिसने ज्ञान और करुणा के माध्यम से मानव पीड़ा को दूर करने का प्रयास किया।